अतीक मामला सुप्रीम कोर्ट में आ गया, आज सुनवाई पर था और सुप्रीम कोर्ट ने जो एक प्रश्न पूछा वो बहुत सहज और स्वाभाविक प्रश्न है जो सबके जहन में था। ये समझ लीजिए कि लोक मन का प्रश्न देश की सबसे बड़ी अदालत ने पूछ लिया, और वो प्रश्न ये कि अतीक और अशरफ जैसे दुर्दांत अपराधियों को, माफियाओं को मेडिकल टेस्ट के लिए ये पैदल क्यों लाया गया? बख्तरबंद गाड़ी में भी आ सकते थे, एम्बुलेंस में भी आ सकते थे, किसी भी वाहन में आते तो सुरक्षा का एक दूसरा स्तर उनको मिलता। ये सवाल सुप्रीम कोर्ट ने पूछा और ये सवाल उस दिन से आज तक सब लोगों के जहन में है कि ये फैसला क्यों किया गया। अब इसका उत्तर आएगा जब सुप्रीम कोर्ट में, तो पता लगेगा कि ऐसा फैसला क्यों किया गया कि उतने दुर्दांत अपराधियों को प्रयागराज की सड़कों पर रात में कैटवॉक कराया जा रहा था। क्या ये मसला है? इस पर सरकार क्या उत्तर देती है, पुलिस की ओर से क्या उत्तर आता है सुप्रीम कोर्ट में, इससे फिर आगे की जांच पड़ताल पर तय होगी और सुप्रीम कोर्ट का आ, क्या दिशा निर्देश होता है ये भी उस सरकार के उत्तर के बाद ही तय होगा। एक अतीक मसले से जुड़ा एक दूसरा बड़ा डेवलपमेंट ये हुआ कि अतीक के जेल में बंद बेटे, ये दो बेटे अतीक के वयस्क हैं जो जेल में बंद हैं, दो छोटे ना वयस्क नहीं है, नाबालिग है, वो बाल सुधार गृह में है। तो जो जेल में है अली, उनमें से एक अली, उसके नाम से एक अपील चिट्ठी नुमा पोस्टर जारी हुआ जिसमें फोटो लगी है अतीक की, अशरफ की और असद की। असद वो लड़का अतीक का जो एनकाउंटर में मारा गया। ये चिट्ठी बड़ी खतरनाक किस्म की है। इसमें भाजपा पर आरोप है कि भाई भाजपा ने और योगी आदित्यनाथ की सरकार दोषी है, हमारे घर को तबाह करने के लिए अब्बू मारे गए और चचा जान मारे गए और भाई मारा गया और अम्मी का एनकाउंटर करने की तैयारी है आदि आदि। तो इसमें तो खैर कोई चौंकाने वाली बात नहीं, लेकिन चौंकाने वाली बात यह है कि अतीक के लड़के ने इस चिट्ठी में सपा को भी लपेट लिया, akhilesh yadav को भी लपेट लिया। उसने कहा जितने दोषी दो, दोषी योगी उतना ही दोषी akhilesh yadav. ये बड़ी बात है, ये बड़ा पेच है।
ये चौंका रहा है सबको, ऐसा कैसे हो गया? और फिर एक कदम आगे जाके वो उसने उत्तर प्रदेश भर के मुसलमानों से जो अपील की है उसमें से भी अलग अलग ध्वनियां निकल रही हैं। अतीक के लड़के ने कहा कि अगर मुसलमानों से कि अगर आपके जहन में हमारे अब्बू के लिए और चचा के लिए और भाई के लिए ज़रा भी मोहब्बत है तो जाग जाइए और भाजपा और सपा से दूरी बनाइए, मतलब इनको वोट मत दीजिए और सोच समझ के फैसला कीजिए। क्या फैसला कीजिए, किसको वोट दीजिए तो नहीं बताया, लेकिन इतनी यहां तक ले, ले आके छोड़ दी चीज को। ये बता दिया कि किनको वोट नहीं करना है, फिर किसको करना है ये चिट्ठी में नहीं लिखा, लेकिन जो नहीं लिखा वो भी समझ में आ रहा है। इसमें दो तीन सवाल उठते हैं। एक, क्या समाजवादी पार्टी से मोहभंग हो रहा है अतीक के परिवार का? हो गया, जबकि आ, समाजवादी पार्टी इस आरोप को ढो रही है लगातार कि उसके ही शासनकाल में उसके ही संरक्षण से अतीक अतीक बना। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने ये आरोप समाजवादी पार्टी पर विधानसभा के सदन फ्लोर पर लगाया था। ये समाजवादी पार्टी ही है जो अतीक के एनकाउंटर पर, असद के यानी अतीक की हत्या पर, असद के एनकाउंटर पर आ, सबसे ज्यादा सवाल खड़े किए। ये सपा ही थी जिसने कहा था कि अतीक के ऊपर राजनीतिक तो प्रतिद्वंदिता के चलते, प्रतिशोध के चलते मुकदमे दर्ज कर दिए गए, अतीक जी तो अपराधी नहीं थे। सपा यहां तक चली गई और अब लड़का कह रहा कि सपा को भी बराबर की दोषी है भाजपा के। इसके पीछे का खेल क्या है, इसके मायने क्या है, ये समझना होगा। ये सहज बात थोड़ी ना कही गई। और दूसरा एक प्रश्न ये बड़ा कि क्या अब अतीक का परिवार उत्तर प्रदेश के मुसलमानों को ये बताएगा कि उनको सियासी तौर पर किसको वोट देना चाहिए और किसको वोट नहीं देना चाहिए? क्या अतीक के परिवार की, उसके लड़के की हैसियत फतवा जारी करने की है? क्या उत्तर प्रदेश के मुसलमान को का के लिए एक अतीक कोई सिंबल बनेंगे क्या? बनाने की कोशिश की जा रही है अतीक को क्या? बड़ा सवाल है। ये अपील तो यही बताती है कि अतीक को आ, मुसल मुस्लिम प्राइड के तौर पर स्थापित करने की कोशिश हो रही है क्या? तभी तो अतीक का लड़का जो जेल में है अपराध के चलते, वो मुसलमानों को बता रहा है कि मुसलमानों तुमको क्या करना चाहिए।
अतीक का लड़का नया जिन्ना बनना चाहता है क्या? सवाल है। जिन्ना अपील जारी करते थे मुसलमानों के लिए, बात समझ में आती थी। अतीक का लड़का भी अपील जारी करेगा? ये एक नया और खतरनाक पहलू है इस पूरे कांड का। मुझे लगता है सुप्रीम कोर्ट की जो आज की हियरिंग है वो बहुत तर्कपूर्ण है और सुसंगत है। स्वाभाविक है, कोई भी कोर्ट होगी वो राज्य सरकार से कहेगी कि आप जो कहना चाहते हैं हलफनामा लाइए, ताकि बाद में आप उस पर टिके। वही उतनी ही बात आज कही गई। कुछ प्रश्न कोर्ट के सामने थे जिनको कोर्ट ने राज्य के सामने रखा और कहा इन पर भी जवाब दाखिल करिए। अब जवाब क्या आता है इसके बाद ये अदालती मसला तय होगा। लेकिन दूसरी खलबली है अतीक के लड़के की चिट्ठी और अपील, जिसमें वो कह रहा है सूबे भर के मुसलमानों एक हो जाओ। अच्छा, एक होके फिर क्या करें, ये भी मसला है। कोर्ट का जो मसला है वो तो ठीक ही है। सहज सवाल कोर्ट ने पूछा कि भाई आप वो क्यों ले गए थे उनको, गाड़ी में क्यों नहीं ले गए? और अतीक और अशरफ और असद के जो कांड हुए उन पर कोर्ट ने कहा कि आप हलफनामा दायर करिए, जो सामान्य प्रक्रिया है कि भाई हलफनामा में बात कहिए ताकि बाद में बदल नहीं जाए। स्वाभाविक बात है। अब आगे जो भी दृश्य बनेगा उससे तय होगा कि ये न्यायिक मसला कहाँ जाएगा। लेकिन ये जो एक रिलीजियस पॉलिटिकल मसला खड़ा हो गया उत्तर प्रदेश में, जिसके लिए हम बहस लेके आए कि भाई अतीक का क्या है, उत्तर प्रदेश के मुसलमानों का नया आइकॉन बनाने की कोशिश हो रही है अतीक को, उसके चेहरे को। एक अतीक का लड़का ये बताएगा उत्तर प्रदेश के मुसलमानों को कि आप किसको वोट दो किसको न दो, एक हो जाओ। अच्छा, एक हो जाए फिर क्या करें? अवनीश त्यागी जी, आपको लग रहा है इसके पीछे कोई डिजाइन है? ये जो अतीक के लड़के की चिट्ठी है जिस पर हम आज चर्चा लेकर आए हैं, जिसमें कहा गया कि जितने दोषी योगी आदित्यनाथ उतने दोषी akhilesh yadav, हमारे घर वालों का एनकाउंटर और कराने का और सब काम कराने का।
जी जी।
और फिर अतीक का लड़का ये कह रहा है कि सूबे भर के मुसलमान एक हो जाओ। मेरा दो सवाल, क्या अतीक को मुस्लिम अस्मिता का नया चेहरा बनाया जा रहा है? एक। दूसरा प्रश्न, क्या अतीक का परिवार अब इस स्थिति का है, इस हैसियत का है कि वो उत्तर प्रदेश भर के मुसलमानों को ये बताए कि उनको किसको वोट करना चाहिए, किसको नहीं करना चाहिए, किस मुद्दे पे एक हो जाना चाहिए? मेरा प्रश्न था कि क्या किसी अपराध से जुड़े परिवार के, के भीतर से भी वोट के लिए अपील जारी होने लगेगी? अब ये इतने खराब दिन आ गए कि जो घोषित अपराधी हैं, जो रजिस्टर्ड अपराधी हैं, वो भी आप करेंगे।
नहीं नहीं।
अरे जिन्ना ने अपील की थी, समझ में आता था, ये नए जिन्ना बनेंगे क्या?
हाँ, ये ये लोग पार्टियाँ, ये पार्टियाँ जो कर रही हैं उनके उनके ये ये उनके प्रयोग
मसला ये है, ये प्रश्न ये था। ठीक है त्यागी जी आएंगे, दोबारा आएंगे आपके पास। कपीश जी, अतीक के लड़के ने भाजपा के लिए जो लिखा, योगी आदित्यनाथ के लिए जो लिखा, वो सहज है क्या? भाजपा वालों को भी उनसे कोई लेन उम्मीद नहीं और उनको भी भाजपा से कोई उम्मीद नहीं, खुला खेल फर्रुखाबादी। लेकिन उन्होंने सपा को, उसने सपा को क्यों लपेट लिया? बोला भाई akhilesh yadav और योगी आदित्यनाथ एक बराबर दोषी हैं हमारे घर में ये मौतें कराने के लिए, और सपा को वोट, भाजपा और सपा को वोट नहीं देना, मुसलमानों एक हो जाओ। ये अपील तो कोई सोच सकता था इस अपील के आने से पहले कि मुसलमानों में कोई अपील सपा को वोट न देने की जारी होगी, सपा को वोट दो, ऐसी अपील तो सोच भी सकते थे लोग, नहीं। और आप लोग अतीक के लिए कितना विलाप किए, कितना दुखी हुए, कैसे कैसे तर्क लाए, और बताओ लड़कवा ऐसी चिट्ठी जारी कर दिया। इस अपील के मायने क्या? मतलब मैं मान नहीं सकता कि सपा के लिए इससे बड़ा कोई झटका हो सकता है। जमाने भर में ये आरोप सपा झेल रही कि अतीक को अतीक बनाया सपा ने, है, और अतीक का लड़का कह दिया कि ना, तनखैया घोषित कर दिया। ये बात कपिल जी ने भी कही, नाजिम जी ने भी कही। इस पर मैं एक बात कह दूं, अगर ये चिट्ठी फर्जी होती अगर, तो अतीक के वकील इसका खंडन कर देते, अली के वकील खंडन कर देते। वकील तो जेल में है नहीं, वकील जेल में थोड़ी ना है। आ इतनी चिट्ठी पूरे देश में घूम गई, दुनिया में, एक मिनट एक मिनट भाई, दुनिया में घूम गई, और शाम को साढ़े पांच बजे हम करेंगे अभी उसकी सत्यता पता नहीं।
अमिताभ जी अमिताभ
भाई साहब खंडन नहीं कर देता आदमी, वो जान रहा है इस चिट्ठी का मतलब क्या है, समाजवादी पार्टी हमसे नाराज होगी, अली नहीं जान रहा ये बात।
देखिए, समाजवादी।
पांच मिनट में उसका वकील खंडन कर देता यार। अब मामला बहुत गंभीर हो गया, बड़ा संजीदा हो गया है। हम जिसके नाम का सिंदूर माथे पे लगाए रहे वो वो आ, हमारे साथ रिश्ता मानने को तैयार ना हो तो फिर कैसी स्थिति बनती है बताइए। नाजिम बाबू कह रहे हैं कि सपा का बिल्कुल ठीक लिखा चिट्ठी में नाम, ये जितने भी दुश्वारियों को पहाड़ है क्या बताया, वो सब सपा भी की भी उसमें मिली भगाते। बताओ, अरे राम राम, क्या इस दिन आ गए हैं, कैसा मौसम आ गया। खैर वकील साहब, सुकुमार पाल जोशी साहब, सुप्रीम कोर्ट ने आज जो सवाल उठाया, मुझे वो सवाल फेयर लगता है कि भाई ये जानना जरूरी है। और ये बात हम भी उस दिन कह रहे थे कि ये पैदल क्यों लाए, ये कैटवॉक कर रहे हैं क्या? नहीं ना, दुर्दांत अपराधी है, इनको वज्र वाहन में लाना चाहिए था जो अस्पताल के सीधे अंदर तक जाता। कोई कोर्ट हो, कोई कोर्ट, यहां की नहीं, अमेरिका तो बहुत हाई फाई है, वहां के वकील भी और ज्यादा हाई फाई होंगे, अदालतें भी और हाई फाई होंगी।
वहां 2022 में एक हजार बयासी एनकाउंटर हुए, पुलिस की गोली से मरे लोग। क्या अमेरिका के सर्वोच्च न्यायालय ने भी ये एम्बार्गो नहीं लगाया कि पुलिस गोली नहीं चलाएगी और न कोई अदालत लगा सकती है। इसलिए जो बात वकील साहब कह रहे हैं बिल्कुल ठीक है। कोई पुलिस के सिर पे आ जाएगा, एक मिनट वकील साहब, अपराधी होगा, गोली चलाने का दुस्साहस करेगा तो इधर से गोली चलेगी, मर जाएगा, ठीक है, मुकदमा अदालत में जाके जवाब देगी सरकार, इसमें काय को हाय तोबा।
नहीं लगा
एक सौ तिरासी नहीं, हम करें दो सौ तिरासी हो एनकाउंटर, अदालत में है ना। कोई भी एनकाउंटर, वकील साहब एक मिनट, कोई भी एनकाउंटर, एक मिनट, कोई भी एनकाउंटर जुडिशियल रिव्यू से परे नहीं है, इसलिए इस पर सब लोग आराम ठंड रखिए।
बिल्कुल है और और क्या इसमें इसमें तहकीकाती
कोई भी एनकाउंटर होगा वो जुडिशियल रिव्यू का कोर्ट्स को अधिकार है उसके रिव्यू का, ठीक।
आप बिल्कुल
जैसे सुप्रीम कोर्ट में गया मामला, क्या दिक्कत है, सुप्रीम कोर्ट डिसाइड करेगा।
बिल्कुल वही तो ये याचिका में वही।
कपिश जी, सैयद नाजिम ने बड़ा गंभीर आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि जो बात अली ने चिट्ठी में लिखी वो बिल्कुल दुरुस्त लिखी, और उन्होंने कहा कि यादवों पर कहीं कुछ दमन होता है तो समाजवादी पार्टी कुछ करती भी है आंदोलन या धरना प्रदर्शन, लेकिन मुसलमानों के ऊपर जो जुल्म गारत होता है तो समाजवादी पार्टी कुछ नहीं करती। ये बहुत सीवियर आरोप है, और ये आरोप उस समय जब निकाय का चुनाव चल रहा हो और भी गंभीर हो जाता है। कपिश जी, मैंने एक बार समाजवादी पार्टी को भी सलाह दी कि बार बार ये कहने से कि ये इनकी बी टीम, ये उनकी सी टीम, डी टीम, आप भी दो चार टीम रख लो, आपको पुलिस रोक रही है। A B C D E F G L M N O P Q R S T, बनाओ टीम।
हमें ज़रूरत नहीं है। ना, ना, ना आप नहीं, नहीं, मेहनत है ये।
अरे मेहनत तो करो बाबू, आपको टीम बनाने में पुलिस ने रोका, सुप्रीम कोर्ट ने रोका नहीं ना, आप भी टीम बनाओ।
ना, ना, ये ये हम लोग
ये क्या कहना कि वो टीम वो टीम।
नहीं, हम नहीं, हम नहीं बना सकते।
खैर, अवनीश त्यागी, अवनीश त्यागी, समाजवादी पार्टी कह रही है ये अली की चिट्ठी पर जो खलबली है इसके पीछे भाजपा है, मास्टरमाइंड भाजपा है।
हमारे पास अमीर नहीं है और ना हम पुलिस मानसिकता से जनता कहते।
उसी ने ये एन निकाय चुनाव के वक्त ये ऐसा मामला क्रिएट कर दिया। त्यागी जी, आप ही लोग लिखवाए हो क्या चिट्ठी?
देखिए अमिताभ जी
मैं तो कह रहा कतई न मानो अली की चिट्ठी, ठीक। अली स्टाम्प पेपर पर भी लिख के दे, ना मानो तो कोई आप पर मुकदमा चलेगा? नहीं चलेगा। मानना ना मानना अपने मन का है, लेकिन जो ये कह रहे हम नहीं मान रहे वो भी जानते हकीकत क्या है, जो कह रहे हम मानते वो भी जान रहे हकीकत क्या, हकीकत नहीं बदलती, जो है सो है ना भैया। नाजिम जी, समाजवादी पार्टी कह रही है कि भाई आप भाजपा की बी टीम हो, भाजपा के द्वारा स्पॉन्सर्ड हो सब लोग, इसलिए ऐसी बात कह रहे हमारा और मुसलमान का रिश्ता तो बड़ा पुराना है और बड़ा मजबूत है, फेविकोल का जोड़ है।
ये लोग बी टीम बी टीम में इसी में उलझा के रखेंगे लोगों को। मुलायम सिंह यादव जी की अभी बच्ची।
जी नहीं, मैं तो कह रहा हूं बी टीम नहीं जेड तक बनाओ, सब लोग टीमें बनाओ, कौन पुलिस रोक रही है? आज तो बड़ा सनसनीखेज आरोपों का दिन है। अब ये कपिल सपा ने कहा कि भाई ये नाजिम जी जो हैं ये भाजपा की बी टीम है, और नाजिम जी ये कह रहे हैं कि मुलायम सिंह जी का रिश्ता संघ से था।
ये तो बड़ा घालमेल है, मतलब आदमी जो सुन रहा होगा दर्शक वो भी पागल हो जाएगा, किसकी माने किसकी नहीं माने। आप भी रोशनी डालो त्यागी जी।
ये तो कपिल जी ज्यादा बेहतर बता सकते हैं कि उन
नहीं नहीं, कुछ हो तो मान लो, उसमें क्या है, अब तो है नहीं नेताजी, कुछ है अगर रिश्ता तो मान लो, क्या प्रॉब्लम है, अब तो है भी नहीं।
भारतीय जनता पार्टी
एक मिनट, सबका साथ जनता में हुआ नहीं हुआ वो विषय डिबेटेबल है, लेकिन जो पद्म सम्मान कल्याण सिंह को मिला वही पद्म सम्मान उसी वही बाला पद्म सम्मान आपने मुलायम सिंह जी को दे दिया, तो यहां तो सबका साथ सबका विकास हो गया, इसमें तो कोई शक नहीं। वही तो नाजिम अली कह रहे हैं
नहीं, देखिए वो सरकारों का काम है, सरकार ने
भाई, आपने जिस जो, जो कल्याण सिंह को सम्मान दिया वही मुलायम सिंह जी को दिया, इसमें तो तराजू के में बिल्कुल बाट बराबर था दोनों तरफ।
बार बार
नहीं, प्रैक्टिकल बात करेंगे तो जनता समझेगी। ये नाराज लोग, त्यागी जी कोई नारा नहीं समझता, मैं बता रहा हूं, जनता प्रैक्टिकल चीजें देखती है।
अमिताभ जनता से काम भी हो रहा है।
मैं एक बात कहता हूं, बड़ी पुरानी बात है, त्यागी जी को जरूर याद होगी, बहुत पुराने पत्रकार हैं हमारे मित्र, कि मतलब इनका पत्रकारी जीवन ज्यादा है, राजनीतिक जीवन तो अभी का ही है। एक थे, आप शायद रहे नहीं, सत्यपाल सिंह यादव, शाहजहांपुर के, केंद्र में मंत्री भी रहे, बड़े पुराने खांटी नेता थे। एक बार हमको बताए त्यागी जी, उस वक्त ये अयोध्या चरम पे था, हा हा हूत होता था रोज, एक तरफ कल्याण सिंह एक तरफ मुलायम सिंह। बोले अग्निहोत्री जी एक ही जनरेटर से दोनों अपनी बिजली जला रहे हैं। मैंने कौन? बोले कल्याण सिंह मुलायम सिंह। क्या ये उन्होंने कहा था, मुझे नहीं पता सही कहा गलत कहा, लेकिन कहा था। आपने भी सबका साथ सबका विकास किया भाई, जो जो गमछा आपने जब पटका मुलायम सिंह जी के गले में डाला वो कल्याण सिंह जी के गले में डाला, वो भी पद्म विभूषण, वो भी पद्म विभूषण। तो मामला सतपाल सिंह यादव का ठीक ही है नहीं? त्यागी जी एक मसला है, ये बार बार ए टीम बी टीम का आता, मैं आप पार्टी एक वो क्यों नहीं जारी कर देती है कि भाई हमारे इतने आनुषंगिक संगठन है, श्वेत पत्र, बवाली खत्म हो क्या? क्योंकि हर जगह जहां जाओ आपका नाम जरूर आएगा कि भाई ये BJP की टीम है। लेकिन चौदह की लोकसभा चुनाव के बाद समाजवादी पार्टी ने समीक्षा बैठक बुलाई, नेताजी थे बैठक में शामिल, लोगों ने मुझे बताया कि नेताजी बहुत गुस्से में थे और जब उनको ये गोल गोल समझाने की कोशिश हुई कि ये हो गया वो हो गया, तो उनने दस उदाहरण दिए। उनने कि चंद्रा वहाँ नवीन पटनायक के राज्य में क्यों नहीं हो गया ऐसा, ममता के राज्य में क्यों नहीं हो गया, ऐसे कई उदाहरण दिए। बोले यहाँ तुमने ये दशा कर दी सब लोगों ने मिलके। दो चार जो नींबू काट कुर्ता पहने थे कबीर बाबू, उनका नाम लेके नेताजी ने कह दिया कि इनके हमने रिपोर्ट निकलवाई, इनके मोहल्ले में हार गई पार्टी। क्या अब बोले हमने इनको मंत्री बनाया। और उस सबसे बड़ी बात उन्होंने जो कही मुलायम सिंह जी ने, वो मालूम क्या थी? उन्होंने कहा कि लोग पार्लियामेंट में गया तो सेंट्रल हॉल में हमसे मजाक कर रहे थे, करे तो नेताजी अब कोई झंझट नहीं, एक ही गाड़ी गाड़ी में पूरा संसदीय दल आ जाएगा। क्या ये कहा था मुलायम सिंह जी ने? सैयद नाजिम अली, आप कह रहे हो कि मुसलमान वो इमारत ढा के रहेगा। मैं कह रहा हूं अब तो इमारत भी ज़्यादा बड़ी नहीं, क्यों ढाने के चक्कर में लगे हो? लेकिन एक और बात आती है कि अभी जो विधानसभा चुनाव हुआ है उत्तर प्रदेश में, उसमें 82 से लेके 85 परसेंट तक मुस्लिम वोट का टर्नआउट सपा के लिए रहा है। भूतो न भविष्यति, इसका अर्थ ये है, हिंदी में बता दें, ऐसा न मुलायम सिंह के जमाने में कभी हुआ न किसी के जमाने में हुआ कि सौ में पचासी मुस्लिम वोट सपा को मिला हो। मैं रिश्ते की बात नहीं, कल्याण सिंह सपा में रहे थे कुछ दिन एक, और राजवीर और कुसुम राय दोनों मंत्री बने थे सपा की सरकार में। अवनीश जी को याद होगा क्या, एक स्वास्थ्य और एक कुछ और, है ना? वहां तो खुल्लम खुल्ला था, कोई पर्देदारी थोड़ी नहीं थी। कल्याण सिंह जी लाल टोपी लगाए थे, लेकिन कुछ ही दिन लगाए। त्यागी जी, ये रिश्ता क्या कहलाता है, बड़ा मामला गंभीर हो रहा है।
लेकिन राज्यसभा सांसद बने उनके बेटे।
नहीं, आज मैं देख रहा था आजम साहब के का बेटा, वो कह रहा था अब्दुल्ला, उसका मैं एक वक्तव्य देख रहा था, उसने कहा कि भाई सब तरफ से हमारे परिवार पर जुल्म हो रहे हैं और हमारी हमको इतनी जलालत सहनी पड़ रही है। इसका क्या अर्थ निकाला जाए, क्योंकि आजम खान समाजवादी पार्टी में सबसे बड़े मुस्लिम चेहरे के तौर पर रहे करीब 40-45 साल से।
कहाँ है आज, कहाँ है आज स्टार प्रचारक के लिए
आ, रामपुर में या घर में है और या अस्पताल में। त्यागी जी, बड़ा मामला गंभीर हो गया, बड़ा संगीन हो गया है।
पूरा देश देख रहा है कितना सम्मान दिया है संघ ने आपके आपके नेताजी के लिए।
नाजिम अली कह रहे हैं कि समाजवादी पार्टी और भाजपा मिलके आजम साहब और उनके परिवार पर जुल्म गारत का पहाड़ जो है वो ढा रही है, और उसके लिए वो तर्क ये दे रहे कि अगर ये नहीं है सच तो वो कह रहे बाकी किसी पर क्यों नहीं हुआ, सैफई में कोई कार्रवाई नहीं हुई, सारा बुलडोजर रामपुर में ही चल गया। वो कह रहे त्यागी जी, जबकि आपका तो वादा था सबका विकास सबका साथ सबका विश्वास, और आप केवल रामपुर ही निकल गए, ये कह रहे हैं।
अमिताभ अमिताभ बिल्कुल।
अच्छा कपिल जी, कपिल जी एक मिनट, आप किस आधार पर कह रहे हो भैया कि मायावती के जी के बसपा के जो ग्यारह निकाय में मुस्लिम कैंडिडेट है वो भाजपा लड़वा रही है?
हम सबके साथ। जातिवाद, परिवारवाद।
मेरा एक बड़ा गंभीर प्रश्न था जिस पर बहस मैंने आरंभ की थी, क्या अब ये दिन आ गए कि अतीक का बेटा उत्तर प्रदेश के सत्रह फीसद मुसलमानों को बताए कि तुमको क्या करना चाहिए?
मुस्लिम लीडरशिप कहाँ गई?
देखिए
क्या अतीक का परिवार मुस्लिम लीडरशिप क्रिएट करेगा? कुछ तो जादू है दोस्त, कुछ तो जादू है। अब ये तंत्र है, मंत्र है, टोना है, टटका है, ए, क्या है, झाड़ फूंक, लेकिन कुछ तो है। ए, मैं एक मिनट सुन लो, एक मिनट।
मैं अपनी क्लास
मुस्लिम लोग कह रहे, ये पहली बार मैं देख रहा, वो कह रहे भाजपा से गिला नहीं, सपा से गिला है, बसपा से गिला है। त्यागी जी, कुछ तो जादू है।
देखिए बिल्कुल आप।
उत्तर प्रदेश की राजनीति देश की राजनीति को दशा और दिशा दिखाती है। मैं फिर कहूंगा, अतीक के लड़के का ये कि ये ये अपील है उत्तर प्रदेश के मुसलमानों से, ये रास्ता ठीक नहीं। ऐसी अपीलें राजनीतिक लोग करें समझ में आता है, सामाजिक लोग करें तब भी समझ में आता है, धर्माचार्य करें चलो वहां तक भी समझ में आ जाए थोड़ा बहुत। इन लोगों के हाथ में ये इख्तियार नहीं दिया जाना चाहिए। मुसलमानों में अच्छे लोग नहीं है क्या जो अपनी कौम को बता सके उनको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए? उसके लिए अतीक के लड़का चाहिए क्या जो तमाम अपराधों में नैनी जेल में बंद है? मुसलमान को अतीक के साथ मत जोड़िए, अपराधी अपराधी है। मुस्लिम अस्मिता को अगर आप अपराधी के साथ जोड़ेंगे अपने तात्कालिक लाभ के लिए तो ये बहुत बड़ी नाइंसाफी होगी, ये बहुत अधर्म का काम होगा। इसलिए मैं इस विषय को लेकर आया। दानिशमंद लोग सलाह दे, बात समझ में आती है। अतीक का लड़का सलाह देगा, पूरे प्रदेश भर के मुसलमानों को कह रहा तुमको क्या करना है बता, हम बता रहे हैं। नहीं भाई, कौन सेकुलर है कौन नहीं है, कौन किसके साथ साठ गांठ कर रहा है, कौन किसके साथ बी टीम है सी टीम है, ये विषय राज टीवी पर बहस में ठीक है, रोचक है, लेकिन जनता सब जानती है मित्र, उसको सब पता रहता है कौन किसके साथ खड़ा है, कौन किसके साथ कहां है। अगर हम लोगों को यह भ्रम है कि नहीं जनता नहीं जानती तो गलत बात है। जनता के बीच में त्यागी जी पत्रकार रहे तो उस दौरान उन्होंने अनुभव किया ही होगा। वो हर सवाल उठता है जो सवाल टीवी चैनल पर भी नहीं पूछे जाते, कई बार उठते हैं। जनता बड़ी जागरूक है।
वो सतपाल मलिक का प्रश्न भी चर्चा में रखती है तो असदुद्दीन ओवैसी का भी रखती है, yogiadityanath से जुड़े प्रश्न भी रखती है तो akhilesh yadav और मायावती से जुड़े प्रश्न भी रखती है। अब जनता को भरमाना संभव नहीं, लेकिन हां मैं कहूंगा कोई भी जाति हो, कोई भी कौम हो, कोई भी मजहब हो, उसके आइकॉन अच्छे लोग होने चाहिए, त्यागी तपस्वी लोग उसके आइकॉन होने चाहिए, जिन्होंने बंदूक और बम की भाषा से जीवन भर बात की हो, उन लोगों के हाथ में ये इख्तियार नहीं जाना चाहिए। ये मैं हमेशा इस बात के खिलाफ रहा। उत्तर प्रदेश में बीमारी रही पुराने समय में कि डकैतों के समय में था कि जाति के आधार पर ददुआ है तो ये मसला है, ठोकिया है तो ये मसला है, निर्भय है तो ये मसला है, लाला राम है तो ये मसला है, छविराम है तो इस जात का मामला नहीं। अपराधी किसी जात का आइकॉन कैसे हो सकता, किसी धर्म का आइकॉन कैसे हो सकता? अतीक के नाम पर ये वोट को ध्रुवीकृत करने की कोशिश होगी क्या? नहीं। मुसलमान हो, हिंदू हो, जो जिसको अपना चिंतन करेगा व्यक्ति, इन लोगों को कम से कम इतनी छूट नहीं मिलनी चाहिए समाज में। नहीं, इनके खाता बही में कोई अच्छा काम नहीं है। और मैंने तो जब सुबह ये देखा तो मुझसे एक मित्र ने कहा कि हो सकता फर्जी हो। मैंने कहा अगर फर्जी भी है तो इसका खंडन आना चाहिए, क्योंकि ये बड़ा जोखिम भरा पत्र है। अतीक का परिवार समाजवादी पार्टी और उसमें भी akhilesh yadav का नाम लेके मोर्चा खोल दे, ये छोटी बात नहीं है ना। इसका खंडन तो तुरंत होता, ये छोटी बात है क्या? ये दो दो हाथ करने की, अतीक के परिवार की सपा से दो दो हाथ करने का जो ये मन दिख रहा है इस चिट्ठी में, ये कैसे बना और क्यों बना, बड़ा सवाल है। अतीक और अशरफ के मारे जाने के बाद अली और उसके दूसरे भाई समाजवादी पार्टी से दो दो हाथ करने की स्थिति परिस्थिति में कैसे आ गए, ये बड़ा प्रश्न है।
उनमें इतनी ताकत कहां से आई, इतना क्योंकि सामान्यतः मैंने देखा कि अपराधी लिखत पढ़त में तो ऐसा नहीं करते हैं कभी। ददुआ के लिए कहा जाता था कि वो, वो जारी करते थे कि किसको वोट देना, लेकिन वो कान के जरिए जाता था मामला कि भाई ददुआ ने ये कहा, बात खत्म हो गई। ये तो गजब हो गया, लिखत पढ़त में मामला आ गया, फोटो लगा के बोले भाई ऐसा करो। इसलिए ये प्रश्न बड़ा है। और चिंता की बात ये कि अगर अतीक को, उसके परिवार को या अतीक जैसे लोगों को मुस्लिम आइडेंटिटी का आइकॉन बना के पेश करने की कोशिश होगी तो यह रास्ता अच्छा नहीं है, खतरनाक रास्ता है। हर मजहब को, हर जात को अप, अपने बीच से अच्छे लोगों को अपना नायक बनाना चाहिए और मानना चाहिए। अब मैं फिर कहूंगा, अपराधी अपराधी है, वो किसी जाति का हो, किसी धर्म का हो। धन्यवाद।